कच्च्याम का मेठा चार बनाई गए देखिए इसलाइस कटा हुआ जैसे कि आलो चिपस बनाते हैं उस तरह से स्लाइसर से इसको कच्च्याम को स्लाइस करके सुखा दिया है यह बिल्कुल ड्राइ है देखिए कहीं से भी गिला नहीं बिल्कुल शूप गया है दो दिन आँखे के नीचे भी सुखाज सकते हो यह है आदा किलो गूड आदा किलो गूड है 5-6 आम के लिए आदा किलो गूड काफी है अब इसका पाक ले लेते हैं गैस जला कर एक कढ़ाई ले लेजे इसमें गूड डाले और जड़Net पानी जैसे गूड को हल्का सा डूपते जैसे छोटे गलास से इत्ता सा पानी हो जाएगा क्यूंकि इसको गूड में पहले से पानी रहता ही है तो इत्ता पानी काफी है डूबना नहीं है, हलका सा डालो तो हो जाएगा अब इसका पाक लेना है, पाक भी आपको स्मूथ वाला ही लेना एक पाक बनता है, टाइट कड़ा सा वह सा नहीं पहले से घुल लेने देते हैं, आज को मेडियम रखे गैस को और इसे कंटिनीव चलाते रहे देखे, पुरा घुल गया है, अब उसे ऐसे चलाते रहेंगे और इसे चेक करते रहना है बीच बीच में कि जरा सा पानी ले एक बाल में और इसे चेक करने के लिए जरा सा पाक को आप पानी में डालेंगे तो आपको इसमें पता चल जाएगा कि पाक बना है या नहीं तो इसके लिए आप चेक कर किजी कि तो बाकी एकदम जेली जैसा लग रहा है तो अभी बना नहीं है एक मिनार के बदा और देखते हैं देखे इस पाक को एक खटा करना है बानी में जो हम लोग लिए हैं अभी तो यह जड़ा सा स्मूज सा बन जाए मतलब यह थोड़ा सा जना टाइट बनी ना लूज देखे इस तरह से स्टिक की स्टिक की सा बना है ना तो अभी स्टैम पर गैस को हम बन कर लेते हैं एक चम्मर सौफ है और आदा चम्मर जीरा लेजिए और जरासा इसमें एक से दू चम्मर धनिया कड़ी धनिया है इसको हलके से गैस जलाकर धीमी आज पर हलका सा एक मिन एक से दू मिनट बुंग ले धीमी आज पर इसको हलका ठंडा हो जाने के बाद इसको कूट लेना है तो देखे कलर बदल गया अब गैस को बन कर लेते हैं इस तरह से आप कुछ है इसमें डालकर कूट लेजिए या फिर आप एक से दो बार मिक्सी जार में भी चला सकते हो डालके इस तरह से कूटने के बाद देखे रडी है तो इसे हम गरम गरम पाक में डाल लेते हैं कि ठंडा होने के बार थोड़ा सा टाइट हो जाएगा पाक तो इसमें ज़रा सा नमक, अब एक चम्मच रट चिली पौडर भी डालना है, ये खटा मीठा, खटा मीठा में मिर्ची भी अच्छा लगता है, सूखा अचा रहे हैं, आप इसे ऐसी खा सकते हैं, हमारे याँ तो इसे घुम घुम के खा लेते हैं, एक अपता में खतम हो जात है, तो आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, या फिर चामल के साथ साइड डिस जश सा चार लेते हैं, इस ट Antiamp में, ये पाचन के लिगा अच्छा रहते हैं, इसमें जीरा संप सब है, तो इसको अच्छा से चला하िए, गूर में अच्छा से, पाक में अच्छा से लग लगने के बाद एक बावल या डब्बा में लेकर ठंडा होने के बाद आप इसे रख लेजिए यह बहुत दिन तक रहता है आप इसे एक महना या तक खाल सकते हो पाचन के लिए अच्छा रहता है मीठा अचार बिल्कुल खराब नहीं होगा आपसे एक साल तक भी रख सकते हो तो इस तरह से आप ठंडा होने के बाद ही कहावा बंद डबबा या फिर बरतन में लेकर इस तरह से रख लेजिए इसे चामल के साथ खाईए फिर ऐसे भी आप खा सकते हो बहुंती टेस्टे अड़े बर खाओगी इसका स्वाद आप भूल नहीं पाएंगी थैंक्स पर वाचिंग थैंक्यू